हेलो एवरीवन, मैं अरविंद genuine classes में आपका स्वागत करता हूं। ये वीडियो क्यूएनए वीडियो होने वाली है। जितने भी आपके क्वेश्चन हैं राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड कक्षा दसवीं बारहवीं बोर्ड एग्जाम से जुड़े हुए, तो हम बारी बारी से रिप्लाई करेंगे इस वीडियो के अंदर। जो भी आपके कमेंट हैं उनसे काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मैंने पिक किए हैं और बारी बारी से एक एक का रिप्लाई करूंगा। तो पैसेंस बनाकर वीडियो का एंड तक देखते रहें। जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस, वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है उसको हम सबसे पहले लेते हैं। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपका आया है और वो है इंडिया शॉर्ट का। तो यहाँ पर इंडिया शॉर्ट कह रहे हैं, सर क्या बोर्ड एग्जाम कब होगी, क्या तीन मार्च से ही होगी? तो निश्चित है बिल्कुल, यहाँ पर जो है शिक्षा मंत्री बी डी कल्ला और श्रीमान अशोक गहलोत जी जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने कह दिया है, चाहे कोविड हो या नहीं हो, किसी भी परिस्थितियां हों, यहाँ पर बोर्ड एग्जाम इस बार होंगी, निश्चित होंगी, तीन मार्च से ही होंगी। यहाँ पर बोर्ड ने तैयारी कर ली है और यहाँ पर जो सेंटर हैं वो भी ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर बनाए गए हैं। पूरी मतलब गाइडलाइन के साथ में, कोविड गाइडलाइन के साथ में, प्रोटोकॉल के साथ में आपकी जो बोर्ड एग्जाम है वो कंडक्ट कराई जाएगी। तो फाइनली आपकी जो बोर्ड एग्जाम है वो तीन मार्च से ही होगी। तो आप बिल्कुल भी नेगेटिव नहीं सोचे कि भाई एग्जाम होगी नहीं होगी, निश्चित है भाई, निश्चित है आपकी जो एग्जाम है वो तीन मार्च से ही होनी है। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है विपिन का। विपिन तिवारी यहाँ पर कह रहे हैं, सर एट्थ क्लास के मॉडल पेपर कैसे डाउनलोड करें, प्लीज़ टेल मी। तो भाई जो आठवीं कक्षा के जो मॉडल पेपर हैं, जो एग्जाम पैटर्न है, जो यहाँ पर बोर्ड के द्वारा मॉडल पेपर डाले गए हैं, वो आपके शाला दर्पण पोर्टल पे मिलेंगे। मतलब आप अपने स्कूल के द्वारा वहाँ पर डाउनलोड कर पाएंगे और काफ़ी सारी वेबसाइट है वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा जो शाला दर्पण पोर्टल है आपके स्कूल के द्वारा वो आपको प्राप्त होंगे। अक्षय राठौड़ का यहाँ पर नेक्स्ट कॉमेंट है, sir one video for tenth class how to prepare for exam in one month. काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है आपका कि आप एक महीने के अंदर क्या तैयारी करें, कैसे तैयारी करें, क्या रणनीति होनी चाहिए कि लास्ट एक मंथ में हम जो प्रिपरेशन करें। देखो मैं इस सेशन में तो आपको नहीं बता सकता, लेकिन मैं आपको इतना बता दूं कि अभी आपको ध्यान देना है, अगर आपका सिलेबस कंप्लीट हो गया है तो आपको ध्यान देना है रिवीजन पर। जितना ज़्यादा रिवीजन कर सकते हैं, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हैं, जितना ज़्यादा आप टेस्ट दे सकते हैं, चाहे वो ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, जितना ज़्यादा आप टेस्ट दे सकते हैं, रिवीजन और प्रैक्टिस कर सकते हैं, उतना बेस्ट रहेगा आपके लिए। क्योंकि अभी समय जो है रिवीजन करने का ही है। ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करो, लिख लिख के पढ़ो चीज़ों को, प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करो और टेस्ट भी दो। और जो आपके यहाँ पर बोर्ड के द्वारा जो यहाँ पर मॉडल पेपर आपको दिए गए हैं, उन मॉडल पेपर्स की भी प्रैक्टिस करो। पैटर्न जो आपका पेपर पैटर्न है उसके आधार पर आप तैयारी करो, जिससे कि एक एग्जाम पैटर्न का आपको पता लगेगा। इस तरीके से आपका बोर्ड का एग्जाम रहेगा। थोड़ा सा यहाँ पर इस बार पैटर्न चेंज हुआ है, आप सभी को पता है एमसीक्यूज इस बार ज़्यादा आने वाले हैं, जो आपके वस्तुनिष्ठ प्रश्न है उनकी संख्या यहाँ पर ज़्यादा होगी। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा छोटे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें।
बच्चों पढ़ाई में Doubts आते हैं, सॉल्व नहीं हो पा रहे हैं, घबराओ मत, इसका सॉल्यूशन है डाउटनट ऐप। जिस भी सवाल में आपको Doubt है उसकी फ़ोटो खींचो, क्रॉप करो और 5 सेकंड के अंदर अंदर आपको उसका Video solution मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। यानी अब आप पूछिए अपने अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी।
अब आपका सवाल छठी से बारहवीं आईआईटी जेईई नीट का हो या फिर CBSE, यूपी, बिहार, राजस्थान अन्य स्टेट बोर्ड का हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, maths, biology, science का हो, आपके सभी सवालों का जवाब मिलेगा सिर्फ डाउटनट ऐप पर। साथ ही डाउटनट ऐप पर चल रही है क्लास नौवीं से बारहवीं आईआईटी, जेईई और नीट के बच्चों के लिए Online Classes, जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों से बच्चे लेकर आए रैंक फर्स्ट। तो आज ही डाउटनट ऐप इंस्टॉल करो, सभी डाउट भगाओ और टॉप रैंक ले आओ।
नेक्स्ट यहाँ पर जो है क्वेश्चन है अभिमन्यु सिंह का। अभिमन्यु सिंह यहाँ पर कह रहे हैं सर फिफ्थ और एट्थ बोर्ड एग्जाम होंगे क्या? बिल्कुल डेफिनेटली इस बार सरकार ने कह दिया है और बोर्ड ने भी कह दिया है कि कक्षा पाँचवीं और आठवीं दोनों के यहाँ पर जो है बोर्ड एग्जाम होंगे। पाँचवीं को लेकर तो अभी कोई अपडेट नहीं आई है, लेकिन आठवीं बोर्ड की बात करें तो आपके फॉर्म भरे जा रहे हैं, शायद भरे जा चुके हैं आठवीं बोर्ड के फॉर्म, और इसके बाद में जो है आपकी बोर्ड एग्जाम का जो टाइम टेबल है वो भी जल्द ही आएगा। तो आठवीं बोर्ड निश्चित है इस बार होगी, इस बार आपकी परसेंटेज भी निकलेगी, इस बार बच्चों को फेल भी किया जाएगा, क्योंकि सरकार ने यहाँ पर कह दिया है कि बिना एग्जाम के किसी भी विद्यार्थी को इस बार प्रमोट नहीं करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर कॉमेंट है लोकेश जोशी का। लोकेश जोशी यहाँ पर कह रहे हैं सर RBSE टेंथ संजीव या एक्सीलेंट डैश वर्क लाएं, कौन सी लाएं प्लीज़ बताओ। तो भाई कोई सी भी डैश वर्क लिया है, संजीव लिया है, एक्सीलेंट दोनों ही बेस्ट हैं। आप एक डैश वर्क लाओ, ज़्यादा से ज़्यादा उसकी प्रैक्टिस करो, उसके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो, तो दोनों ही बेस्ट है, आप कोई सी भी ला सकते हैं। तो यहाँ पर विनय शर्मा का नेक्स्ट कॉमेंट है, बोर्ड के बाद प्रैक्टिकल होगा आपके हिसाब से बताओ। तो भाई बोर्ड के बाद प्रैक्टिकल होगा, हो सकता है, क्योंकि कोई ज़रूरी नहीं है कि भाई बोर्ड के पहले जो है प्रैक्टिकल हो, प्रैक्टिकल कभी भी हो सकते हैं। काफ़ी बार हुआ है ऐसा कि बोर्ड एग्जाम के बाद में प्रैक्टिकल हुए हैं, लेकिन निश्चित यही है कि हो सकता है कि आपके पहले प्रैक्टिकल ले ली जाए, क्योंकि अभी तो फरवरी मंथ बाकी है, हो सकता है फरवरी में कोई अपडेट आ जाए कि फरवरी में आपके प्रैक्टिकल हो जाए। लेकिन लग ऐसा रहा है कि आपकी जो बोर्ड एग्जाम है उसी के बाद में प्रैक्टिकल हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर सरकार ने पोस्टपोन कर दिए थे। सत्रह जनवरी से आपके प्रैक्टिकल एग्जाम होने वाले थे, कोविड के चलते, स्कूल बंद के चलते राजस्थान प्रदेश के अंदर आपकी जो प्रैक्टिकल एग्जाम है क्लास ट्वेल्थ के पोस्टपोन कर दिए थे। तो अब निश्चित ऐसा लग रहा है कि आपकी जो जो प्रैक्टिकल एग्जाम है वो बोर्ड एग्जाम के बाद ही होंगे। जागीदार का यहाँ पर ये कह रहे हैं ग्यारहवीं कक्षा के बारे में जानकारी बताइए, एग्जाम कब होगी। तो जो नॉन बोर्ड क्लास है उनकी भी यहाँ पर एग्जाम होगी, सभी क्लासेस की, चाहे वो सेवन्थ क्लास हो, चाहे वो नाइन्थ क्लास हो, चाहे वो इलेवंथ क्लास हो, सभी की यहाँ पर जो है एग्जाम होगी। इस बार समय पर ही होगी, हो सकता है अप्रैल में आपकी जो एग्जाम है वो स्टार्ट हो जाए, अप्रैल तक आपकी एग्जाम स्टार्ट होने के चांस हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है सरकार ने कह दिया है और यहाँ पर बोर्ड ने भी बोल दिया है कि जो नॉन बोर्ड क्लासेज हैं उनका जो सिलेबस है वो भी तय समय पर जो है कंप्लीट हो जाना चाहिए। गोपीलाल गोयल यहाँ पर कह रहे हैं सर क्लास टेंथ में क्वेश्चंस कहाँ से आते हैं, क्या पासबुक या डैश वर्क से आते हैं, प्लीज़ बताइए। देखो क्वेश्चन तो सिलेबस से आते हैं, आपके जो चैप्टर्स हैं बुक के उन्हीं से आते हैं। हाँ, डैश वर्क और जो आपकी पासबुक है उससे आपको सहायता मिल जाती है, एक पैटर्न पता चल जाता है कि इस पैटर्न पर आपके क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है, क्वेश्चंस को देखना है कौन से चैप्टर से किस टाइप के क्वेश्चन बन रहे हैं, छोटे बन रहे हैं या बड़े क्वेश्चन बन रहे हैं, उसी टाइप से आपको तैयारी करनी है। तो ये एक आइडिया लग जाता है, एक एनालिसिस हो जाता है डैश वर्क से, और इसके अलावा संजीव पासबुक या जो जो भी आप पासबुक यूज करते हैं। तो लास्ट कमेंट है यहाँ पर विक्रम सिंह का। विक्रम सिंह यहाँ पर कह रहे हैं सर आरबीएसई ट्वेल्थ का टाइम टेबल कब तक आएगा? बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि टाइम टेबल कब तक जारी होगा, क्योंकि एग्जाम 3 मार्च से होनी है और आज 27 जनवरी हो चुकी है, तो टाइम टेबल कब तक आएगा? मुझे ऐसा लगता है फरवरी के पहले वीक में आपका टाइम टेबल जारी कर दिया जाएगा बोर्ड के द्वारा। जी हाँ, फरवरी के पहले वीक में आपका जो टाइम टेबल है क्लास टेंथ और ट्वेल्थ बोर्ड का, जिनकी एग्जाम 3 मार्च से होने वाली है, वो जारी कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर आपके पास लगभग एक महीना बचा हुआ है, एक महीना अप्रोक्सीमेटली आपके पास में है, और जितना ज़्यादा आप मेहनत कर सकते हो उतनी ज़्यादा आपको मेहनत करनी है। लास्ट टाइम जो लास्ट सेशन में जो विद्यार्थी थे क्लास टेंथ के अंदर, ट्वेल्थ के अंदर, उनको बिना एग्जाम के प्रमोट कर दिया गया था, लेकिन इस बार निश्चित सरकार ने कह दिया है कि आपकी जो बोर्ड एग्जाम है वो डेफिनेटली होंगी, तय समय पर होंगी, तो आप अपनी प्रिपरेशन करते रहें। मैं समझ सकता हूँ कि आपकी जो ऑफलाइन स्कूल है वो बंद है अभी राजस्थान प्रदेश के अंदर, जो शहरी क्षेत्र हैं जहाँ पर नगर निगम नगर पालिका क्षेत्र है, वहाँ की जो स्कूल्स हैं वो बंद हैं, तो आप घर पर रह के जो भी ऑनलाइन आपकी स्टडी चल रही है, ऑनलाइन पढ़ाई चल रही है, आप रेगुलर करते रहें, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें, डेस्क वर्क या आपकी जो भी जो आपके पास में पासबुक है उसकी सहायता लें। और बोर्ड ने भी काफ़ी सारे मॉडल पेपर जारी किए हैं, एक वेबसाइट भी जारी की है जिसमें आपको मॉडल पेपर्स मिलेंगे, मैंने एक वीडियो बना दी उसके ऊपर, ठीक है। तो आप लोग तैयारी करते रहें, जल्द ही मैं तैयारी के ऊपर एक वीडियो जरूर लेके आऊँगा, ठीक है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कॉमेंट करें, शेयर करें। धन्यवाद।